हेलो फ्रेंट्स मैं रूपे सिंग यूनी क्लासेस में आप सभी का स्वागत करता हूं तो देखिए फ्रेंट्स फुल कॉंसेप्ट एंट्रिक में आज बहुत ही जबरदस सेसन होने वाला है वो किसे है कंपाउंड इंट्रेस्ट में आपके फ्रेंट्स पूछा जाता है SI और SI का difference और principle तो फ्रेंट्स इस टाइप के question कैसे हल करेंगे आज हम आपको सिखाने वाले हैं most important session है इस बात का ध्यान देना ऐसा कोई exam नहीं है फ्रेंट्स जहां से जहां जो है इस topic से जिस exam में question ना पूछा जाए तो चलिए फ्रेंट्स सबसे पहले जैसा की screen पे आपके question द देना अगर दो साल के SI और CI का जो difference होता है वो आपको direct result याद होना चाहिए वो होता पता होता क्या होता है x square by 100% यह आपको direct result पता होना चाहिए इस बात का ध्यान देना इसको आप note कर लीजे और बहुत सारे friends देखे बहुत सारे teacher जीसे कुछ trick होता है दो साल का अगर मैं compound interest की trick की बात करूँ यानि अंतर की तो friends दो साल के compound interest का जो यह सिर्फ दो साल पर लगेगा friends इस बात का ध्यान देना तो होता है d is equal p break out में r upon 100 की power 2 क्या होता है friends d is equal p r upon 100 की power 2 अगर friends यहीं तीन साल की बात करें किसकी कहें तीन साल की बात करें तो तीन साल का होता है D is equal P हाला कि friends मैं कहीं फार्मूला लगाऊंगा नहीं लेकिन आपको याद होना चाहिए R upon 100 की power 2 अगले breakout में कितना हो जाएगा 300 plus R by 100 friends अगर यहीं आपको डारेक्ट्री की याद है तो बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस बात का ध्यान देना अगर नहीं याद है तो फिर नहीं कर पाएंगे हाला कि friends मैं डारेक्ट्री ही लगाने वाला हूं इस बात का ध्यान देना तो यहाँ पर अंतर पूछा गया है तो 5 का square कर देंगे 25 और 25 बटे 100 करेंगे तो friends कितना जाएगा 0.25% मेरा 0.25% आया friends यही आप से पूछा भी गया है तो 4000 का 0.25% आप निकाल देंगे कितना निकाल देंगे 0.25% निकाल देंगे तो friends देखे कितना हो जाएगा यहाँ पर देखे फ्रेंट्स टू डिजिट के बाद डिस्मल है इस डिस्मल को हटाते हैं तो नीचे दो 0 बट जाएगे तो एक दो तीन 0 से तो तीन 0 आपके यहाँ पर कैंसिल होगे तो 25 चोंकर कितन का राइट आंसर होगा clear है I hope की friends बाते हैं आप सभी लोग समझ गए होंगे तो चलिए friends अगले question की तरफ बढ़ते हैं और अगला question बहुत ध्यान समझते हैं कि क्या है अगला question friends के रहा है कि X रूपय की एक राशी पर आठ प्रतिसत प्रतिवर्स की दर से दो वर्स के लिए चग्रिद्धी ब्याज और साधारन ब्याज का अंतर दिया है तो X का मान यानि प्रिंसिपल इस बार आप से पूछा गया है तो देखे friends अगर मैं दो साल के difference की बात करूँ तो देखे friends आप इस वाले पर इस पर direct भी रख सकते हैं जो आपको यहाँ पर यह बताएगा इस पर apply भी कर सकते हैं इस बात का ध्यान देना यहां से भी आ जाएगा लेकिन मैं जो तरीका बता रहा हैं friends उसी तरीके से आपक 0.64% 0.64% मेरा आया लेकिन question में कितना दिया है 19.20 इसी तरीके से friends आपको पर उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस बात का ध्यान देना decimal equal जगा है कट जाएगा तो 1% की value निकाल देंगे तो 643 या 192 होता है तो 1% की value 30 आ गई एक सिकामान मूलधन हमेशा friends 100% होता है 2-2-0 यहाँ पर क्या करेंगे आगे बढ़ा देंगे यानि मूलधन कितना हो जाएगा 3000 हो जाएगा यानि D option ही क्या होगा friends इस question का correct answer होगा I hope की friends बातने ही आप समझ गए होगे तो चलिए friends अगले question की तरफ बढ़ेंगे और अगला question बहुत ध्यान समझते हैं कि क्या है अगला question friends आप लोगों से क्या कह रहा है question कह रहा है कि 10,000 रुपए पर 5 प्रेस्ट वार्षिक दर से 3 वर्स के साधारन ब्याज और चक्विधी ब्याज का अंतर क्या है तो अब देखे friends 3 साल के साधारन ब्याज और चक्विधी ब्याज क आप इस पे apply कर देते हैं तो भी difference पता चल जाएगा चलिए friends इसी पे लगा देते हैं पी बराबर कितना है जैसे friends आपका 10,000 है rate कितना है 5, 5 बटे क्या कर देंगे 100 का square अगले bracket में friends कितना हो जाएगा 300 प्लस 5 बाई 100 यही हो जाएगा तो अब देखे friends यहाँ से कितना हो ज discover कर देंगे friends कितना हो जाएगा यहाँ पे 400 इंटु एक बटे 400 इंटु कितना हो जाएगा 300 पांच और बटे कितना हो जाएगा 100 तो अब देखे friends 4,0 से तो 4,0 cancel हो जाएगा 4,0 से तो 4,0 यहाँ पे आपका क्या हो गया कैंसिल हो गया तो 300 में 4 से भाग कर देंगे कितना जाएगा 4 सते 28 25 हो गया 4 छंग 24 76 दसमलों कितना हो जाएगा 25 76 दसमलों 25 हो जाएगा ऐसा कौन सा आपसन दिख रहा है C आपसन दिख रहा है यही इस question का correct answer होगा clear है आप इस पर direct रख देते हैं तो बड़ी आसानी से फ्रेंट्स आएगा लेकिन ध्यान देना यह सिर्फ 3 साल के लिए गए किसके लिए लगेगा फ्रेंट्स 3 साल के लिए लगेगा एक तरीका फ्रेंट्स इसका और है कैसे निकालेंगे माल लो किसी को यह नहीं याद है तो अब देखिए दो साल के लिए जो compound interest निकालते हैं फ्रेंट्स वो कैसे निकालते हैं मैं यहाँ पर अच्छे समझा दे रहा हूँ x plus y plus xy by 100 यह दो साल का है compound interest दो साल का compound interest निकालेंगे तो देखिए 5% है लेकिन 3 साल का है तो पहले अगर मैं 2 साल के लिए बात करूँ तो 5 plus 5 plus 5 into 5 by कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा तो यानि 5, 5, 10, 25 यानि कितना हो जाएगा 10.25% अब एक बार प्रतिसत परिवर्तन यही और लगा दीजे प्लस कितना हो जाएगा 5 प्लस कितना हो जाएगा 5 into 10.25% यही आजाएगा तो इसका मतलब इसके पूरे को calculate कर देंगे इसको calculate करेंगे तो 15.25% और यहाँ गुड़ा कर लेंगे तो आपका जो है complete हो जाएगा यानि कितना आजाएगा कितना जाएगा इसको calculate करेंगे तो 15.762% आएगा आप से अंतर पूछा गया है तो आपको क्या करना है 10.762% निकाल देंगे तो कितना जाएगा 76.25% I hope कि friends बातने यह आप लोग समझ गए होंगे कि यानि अगर आपको यह नहीं याद है तो फिर आपको इस तरीके से लगाना पड़ेगा I hope कि आप समझ गए होंगे तो चलिए friends इस question को हम लोग फिर साल्ब करते हैं जैसा कि यह question क्या कह रहा है question कह रहा है कि यह 10,000 रूपए पर 40% वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष तक तिमाही और वार्षिक चक्विद्धी ब्याज मिलता है तो उन दोनों में कितने रूपए का अंतर है यह आप से पुछा गया है तो अब ध्यान से देखे friend 3 साल तक का तो टेक है लेकिन 4 साल का नहीं है इस बात का ध्यान देना फ्रेंट से 40% rate दिया है लेकिन अगर मैं तिमाही की बात करूँ तो एक साल में कितने तिमाही पढ़ेंगे तो 3, 3, 6, 3, 9, 3, 12 यानि 4 तिमाही पढ़ेंगे कितने तिमाही पढ़ेंगे 4 तिमाही अगर ही 40% एक साल का rate है तो तिमाही में कितना पड़ेगा friends 10% 10% 10% और कितना पड़ेगा friends 10% मुझे निकालना पड़ेगा तो दो साल के लिए भी तो हमने आपको बताया था तो दो साल के लिए compound interest अगर निकालना है तो देखे friends यहाँ डारेक्ट निकाल सकते हैं 10 plus 10 plus 10 into 10 by 100 अब देखे फ्रेंट्स यहाँ थोड़ा सा calculation आपके लिए बढ़ जाएगी लेकिन अगर आपको चीजे याद है तो आप देखते ही कर सकते हैं इस बात का दिया देना देना दो साल के लिए compounding test एक 20% pen नहीं उठाना पड़ेगा अगले साल तीसरे साल के लिए बात करूँ तो हमने कहां तीसरे साल के लिए आपको कुछ करना नहीं है 10 प्लस 21 परंट ले लेंगे और प्लस कितना हो जाएगा 21 इंटो 10 by 100 हो जाएगा तो यहां से फ्रेंट्स आपको कितना हो जाएगा देखे एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा तो 21, 10, 31 31 में 2.1 और जोड़ देंगी यानि 33.1% यह तीन साल के लिए कंपाउंड इंटेस्ट हो गया फ्रेंट्स अगर मैं चौथे साल के लिए बात करू तो चौथे साल के लिए कितना हो जाएगा तो फ्रेंट्स हमने कह लेंगे तो 46.41 परसेंट आएगा कितना जाएगा 46.41 परसेंट आएगा यह चीजी आपको डारिक्ट याद रखना है फ्रेंट्स पेपर में ताकि आपको सोचना न पड़े और न निकालना पड़े अंतर पूछा गया है तो कोई दिक्कत नहीं है अंतर कितना जाएगा दे इतना निकाल देंगे 6.41 परसेंट निकालेंगे तो कितना जाएगा 641 आएगा यही डी आपसर इस कुष्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लियर है आई होग कि आप लोग बातें समझ गए होंगे तो चलिए फ्रेंट्स जिन आप लोगों को बातें अच्छे समझ में आ गई है तो इस कुष्चन का अंसर क्या करना है कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताना है कि इस कुष्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है तो चलिए फ्रेंट्स और जिस टॉपिंग में आपको दिक्कत हो वो कमेंट बाक्स में कमेंट करके बता भी सकते हैं उस पर जबर दस तरीके से वीडियोज बनाई जाएगी तो चलिए फ्रेंट से सको एक नहीं रखते हैं थैंक्यू, all the best